पूरादबाद में कॉरोना का कहर जारी वरिष्ट पुलिस अधिक शक्त का ओफिस दो दिन के लिए बन उत्तरप्रदेश के मुरादबाद में कॉरोना का कहर जारी है अब तक मुरादबाद के अंदर कोरोना संक्रमेट मरीजों की संख्या 5045 तक उभच चुकी है जिसमें इलाज के दौरान 102 लोगों की मौत भी हो गई है कोरोना का कहर देखते हुई जिला अधिकारी राकिष तंग ने स्वास्ते विभाब को आधेश दिये हैं कि कडी दर कडी कोरोना के टेऊच किए जाएं हमें 50-60 पुलिस अधिकारियों के कर्मियों के सैंपल लेने जिसमें लगबग 22 महिला पुलिस कर्मी बाकी पुरुष कर्मी हैं जिनके सैंपल लेकर जाएंगे विवेक कुमार ने बताया मास्क और दो गज की दूरी हमारे लिए बहुत जरूरी है तब ही हम कॉरोना से लड़ कर आज SSP ओफिस को दो दिन के लिए बंद किया गया है और स्वास्ति विभाग के द्वारा पुलिस लाइन में सभी की जांच के सैंपल लिए गए और सभी को सुरक्षित रहने को कहा गया भारी संख्या में आज पुलिस कर्मियों की जांच की गई क्या नाम असरा को विवेक कुमार विवेक जी कहा पाँ आज हम लोग जो है स्वास्विवाग की तरफ से पुलिस लाइन में आये हैं इसमें जो हैं यहां पर दो कॉजेटिव केस निकले थे हमारे पर इंफॉर्मिशन थी यह मोशाथ के तुरू तो इसमें जो है साठ पच से काम करेंगे और जो है हम लोग पूरा मिलब सेहोग देंगे इस लेडी जो है वीज से बाइस सम्थिंग लेडी जहें बाकी टोटल जैंट से स्टाफ में करोना की जाए जब तक पूरा हमारे साठ सेंपल कंप्लीट नहीं हो जाते जब तक हम लोग यहां पर तूरा बढ़ भी रहा है वो भी हो रहा है जी जी इसमें यही है मेरा मानना तो यह है कि इसमें जो है हम लोग को प्रोटेक्शन और सेफ्टी बहुत ज़रूरी है सेफ्टी के मैंने मास्क लगाया रखें और दो गज की दूरी बनाया रखें इसी से हम करोना से मलब शुटकार मैब विवे कुमा को